Hello students, I am Naveen. स्वागत है आपका मेरे YouTube channel basic maths on tips में। और इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ क्लास टेंथ चैप्टर सर्कल से रिलेटेड इंपॉर्टेंट सम। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए सम में दिया है two tangent TP and TQ are drawn to a circle with centre O from an external point T. तो यहाँ पर दो टेंजेंट ड्रॉ की गई है एक external point T से उस सर्कल पर जिसका centre O है, और हमें यहाँ पे Prove करना है कि angle PTQ equal to multiply angle OPQ। तो देखिए सॉल्यूशन को करने से पहले ही मैं यहाँ पर एक ड्रॉ कर देता हूँ लाइन इस तरह से। तो लाइन ड्रॉ करने से यहाँ पर एक एंगल बन रहा है, ठीक है, जो कि है OPQ। तो यहाँ पर OPQ angle जो है इसको मैं एक्स में ले लेता हूँ, इसको मैंने एक्स मान लिया। और जो बाकी का दूसरा यहाँ पर एंगल बना है इस तरह से जो कि है QPT, इसको मैंने वाई मान लिया। देखिए यहाँ पर एंगल OPT जो है वो तो 90 डिग्री होगा, क्योंकि जब रेडियस किसी टेंजेंट पे फॉल करती है तो वो 90 डिग्री क्रिएट करती है। और इसका रीजन हम ये बोलते हैं कि radius drawn from point of contact is perpendicular to tangent. तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ कि यहाँ पर एंगल OPT ये 90 डिग्री होगा, और नीचे मैं इसका रीजन लिख लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर OPT जो है वो x प्लस वाई को मिलके बन रहे हैं, तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ कि x प्लस वाई अगर हम इन दोनों को जोड़ दें तो 90 डिग्री इक्वल आएगा। तो अब देखिए अगर मुझे y निकालना हो तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर y निकालने के लिए ये जो x है मैं राइट में शिफ्ट करूँगा, तो इस तरह से एक इक्वेशन बनेगी, तो y equal to ninety minus x. इसको मैं इक्वेशन फर्स्ट मान लेता हूँ अपनी अभी, जिसका मैं यूज़ अभी आगे करूँगा। अब आगे बढ़ाते हैं क्वेश्चन को। तो देखिए यहाँ पर हम देख रहे हैं कि TP और TQ ये दोनों टेंजेंट हैं, और टेंजेंट जो है वो इक्वल होती हैं। तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ कि TP इक्वल है TQ के। तो इसका रीजन मैंने लिख लिया है, tangent drawn from external point to a circle are equal. अब देखिए अब हम आ जाते हैं इस ट्रायंगल के अंदर जो कि है PTQ। तो मैं यहाँ लिखता हूँ इन ट्रायंगल PTQ में, अगर ट्रायंगल PTQ को अगर हम देखें तो ये एक आइसोस्केलेस ट्रायंगल है। तो मैं इसको इस तरह से बना लेता हूँ। देखिए ये यहाँ पर मैंने T ले लिया, यहाँ पर P और यहाँ पर Q। तो यहाँ पर TP और TQ ये दोनों टेंजेंट होने की वजह से दोनों बराबर हैं। तो इस ट्रायंगल के अंदर ये दो साइड्स बराबर हो गई, तो इसलिए ये आइसोस्केलेस ट्रायंगल है। जब दो साइड्स बराबर होते हैं तो उनके सामने वाले एंगल्स भी बराबर होते हैं। तो मैंने यहाँ लिख लिया कि side TP side TQ के बराबर है ट्रायंगल PTQ में। तो देखिए जब साइड्स बराबर होती हैं तो उनके सामने वाले एंगल्स भी बराबर होंगे। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा इसके सामने वाले एंगल्स, तो TP साइड के अपोजिट एंगल बनेगा यहाँ पर TQP। तो यहाँ लिखेंगे एंगल TQP और TQ के सामने बनेगा एंगल TPQ। तो ये दोनों एंगल एक दूसरे के बराबर होंगे। यहाँ इसका रीजन लिखेंगे angle opposite to equal sides are equal. देखिए मैंने यहाँ पर आपको डायग्राम में पहले ही बताया था कि मैंने इस वाले एंगल को y माना है, तो अगर ये एंगल y होगा तो ये एंगल भी y होगा। वो y इसलिए होगा, अभी मैंने बताया आपको कि दोनों साइड्स यहाँ बराबर हैं तो उनके सामने वाले एंगल्स एक दूसरे के इक्वल होंगे। ये वाली साइड और ये वाली साइड के सामने एंगल बन रहे हैं। तो नीचे मैं दोनों एंगल्स को y जो है मान लेता हूँ, तो यहाँ लिख लेता हूँ कि let Angle T Q P equal to angle T P Q, दोनों ही वाई डिग्री है। तो अब देखिए हम ये लिख सकते हैं कि angle P T Q, P T Q मतलब ये वाला angle plus angle T P Q यानी कि ये वाला angle plus angle T Q P, ये तीनों मिलाकर 180 डिग्री होंगे एंगल सम प्रॉपर्टी से। अब देखिए यहाँ पर पी टी क्यू जो है वो हमें नहीं पता है, तो हम इसको ऐसे लिख लेते हैं कि angle P T Q plus, अब देखिए TP क्यू और टी क्यू पी इसको तो मैंने वाई माना हुआ है, तो मैं यहाँ लिखूंगा y degree plus y degree equal to 180। अब यहाँ पर angle P T Q plus two Y degree equal to 180 degree. अब देखिए ऊपर हमने एंगल वाई जो है वो निकाला था, देखिए यहाँ पर वाई जो है 90 माइनस एक्स है, इसको मैं पुट कर लेता हूँ कि angle P T Q plus two, अब यहाँ पर 90 माइनस एक्स, ये मैं, मैंने वाई की वैल्यू पुट कर ली यहाँ पर। यहाँ पर लिख लेंगे यूजिंग इक्वेशन फर्स्ट। अब आगे इसको सॉल्व करते हैं और तो यहाँ पर अभी P T Q as it is छोड़ देता हूँ, टू को 90 से मल्टीप्लाई करूँगा तो आएगा 180, टू को माइनस एक्स से मल्टीप्लाई करूँगा तो minus two x equal to one eighty. अब देखिए अगर ये 180 इधर आएगा तो माइनस का होगा, एक प्लस का 180 है, तो ये आपस में मैं इसको यहीं पे कट कर लेता हूँ। अब देखिए ये जो टू एक्स है इसको मैं राइट में शिफ्ट कर लेता हूँ, तो मैं, मेरे पास अब बचेगा पी टी क्यू इक्वल है टू एक्स के। अब अगर हम फिगर में देखें, देखिए एक्स किसके बराबर है, यहाँ पर अगर हम एक्स को देखें तो एक्स है ओ पी क्यू, ये है हमारा एक्स, ठीक है। तो एक्स की जगह पर मैं क्या लिख सकता हूँ, एंगल ओ पी क्यू, तो इसका मैं यूज़ कर लेता हूँ यहाँ पर। तो अगली लाइन में मैं लिखूंगा कि एंगल पी टी क्यू इक्वल है two multiply angle O P Q के, और यही हमें सम में प्रूव करना था कि देखिए पी टी क्यू यहाँ पर इक्वल है टू ओ पी क्यू के, और यही यहाँ पर हमने प्रूव कर दिया है। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको सम समझ में आएगा। इसी तरह के बहुत से सम्स क्लास टेंथ के लिए पहले से अपलोड हैं, आप उन्हें देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए सम के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।